तो इस तरीके से पहले है, काफी ओल्ड है, तो आपको लगता है कि आप बॉटनी की सीरीज में आपका फिर से स्वागत है। हम चल रहे थे Biological Classification पे और हमने ये बात की थी कि अगर बैक्टीरिया को डिफरेंट कैटेगरीज में उसके शेप के अकॉर्डिंग अगर हम डिवाइड करते हैं तो कौन-कौन से, जिसमें मैंने कहा था नंबर वन कोकस, अगर वो राउंडेड है, स्फेरिकल है। अगर बैक्टीरिया किसी रॉड शेप में है तो उसको हम बेसिलस, है ना, प्लूरल के लिए इनके वर्ड्स जाते हैं कोकी और बेसिली, है ना। वैसे ही यहाँ पर तीसरे टाइप का होता है विब्रियो, अगर वो कॉमा शेप बैक्टीरिया है, अगर उसका कॉमा शेप है मतलब उसका शेप कॉमा की तरह है। जैसे कि हमने स्फेरिकल के लिए ऐसा बताया और बेसिली के लिए उनका रॉड शेप बैक्टीरिया होता है। कॉमा के लिए जो बैक्टीरिया होता है कुछ ऐसा होता है जैसे कि विब्रियो कॉलरा होता है, जिससे कॉलरा होता है, फूड पॉइजनिंग जिससे होती है। और फिर रहता है स्पाइरिलम, ये फोर्थ टाइप का शेप ऑफ बैक्टीरिया है जिसको हम स्पाइरिलम कहते हैं। जनरली ये इस तरीके से बैक्टीरिया होता है और इसके फ्लैजिला की हेल्प से ये थोड़ा रोटेट करता रहता है। अब इनके बेसिक शेप को अगर हम यहाँ पर देखें, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कोकस की, है ना, कोकस, तो कोकस अगर कभी सिंगुलर होता है, अकेला होता है, तो उसको क्या बोलते हैं, मोनोकोकस। क्या बोलते हैं, मोनोकोकस। लेकिन अगर यही बैक्टीरिया अगर दो अपने आप कॉलोनी बना लेता है, दो बैक्टीरिया की कॉलोनी बना लेता है, तो उसको बोलते हैं डिप्लो, डिप्लोकोकस। और अगर यही बैक्टीरिया कहीं अपने आप में एक लंबी सी चेन जैसे बना लेता है, हमारे दही में मिलने वाला बैक्टीरिया होता है वो इसी शेप का होता है, एक लंबी सी चेन बना लेता है, तो ऐसे बैक्टीरिया को बोलते हैं स्ट्रेप्टो, स्ट्रेप्टोकोकस। तो इस तरीके से बैक्टीरिया के शेप डिसाइड होते हैं कि वो, जैसे डॉक्टर कई बार बताता है कि कौन सा बैक्टीरिया किसी भी कल्चर में उसे मिलता है, वो बताना चाहता है, तो वो उसी तरीके से कोकस कैसा हो सकता है, मोनोकोकस, डिप्लोकोकस और स्ट्रेप्टोकोकस। और अगर यही बैक्टीरिया अगर चार की फॉर्म में मिले, मतलब फोर के मल्टीपल्स में मिलता है, तो जनरली इसको हम बोलते हैं सार्सिना, सार्सिना। और अगर यही बैक्टीरिया हमें कहीं मिल जाता है किसी ग्रुप की फॉर्म में, ऐसे बहुत सारे कॉलोनीज में बंच की फॉर्म में अगर इस तरीके से मिल जाता है बैक्टीरिया, गुच्छे की फॉर्म में मिल जाता है, तो इसको हम बोलते हैं staphylo, S T A P H Y L O, staphylococcus. तो इस तरीके से ये सारा का सारा बैक्टीरिया कोकस ही है, बट इसकी कॉलोनी डिफरेंट शेप में बन रही है, इसलिए इसके डिफरेंट नेम्स होते हैं। आगे हम देखते हैं कि अगर बैक्टीरिया रॉड शेप है अकेला तो कैसा होगा, मोनोबैसिलस। क्या बोलेंगे इसको, मोनोबैसिलस। अब आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि ये मोनोबैसिली है। और अगर वो बैक्टीरिया दो बैक्टीरिया चेन में मिलेंगे तो क्या बोलेंगे, डिप्लो। इसको क्या बोलते हैं, डिप्लोबैसिलस।
तो जनरली जब भी कोई पैथोलॉजिस्ट किसी भी पेशेंट के अंदर बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को चेक करता है तो वो बैक्टीरिया की कॉलोनी के बेस पे उसके इन्फेक्शन के कॉम्प्लेक्सिटी को बताना चाहता है। और अगर कहीं ये बैसिलस बैक्टीरिया लंबी सी चेन की फॉर्म में मिल जाए तो हम इसे क्या बोलेंगे? ऑब्वियसली वर्ड चेन के लिए यूज होता है स्ट्रेप्टो, तो क्या बोलेंगे? स्ट्रेप्टोबैसिलस, स्ट्रेप्टोबैसिलस। इस तरीके से आपको समझ में आ गया कि बैक्टीरिया के शेप कैसे हो सकते हैं। और स्पाइरिलम और कॉल, कोमा शेप बैक्टीरिया जो होते हैं, स्पाइरिलम और कोमा शेप बैक्टीरिया जो होते हैं, जिनको हम यहाँ पे थर्ड और फोर्थ नंबर के जो बैक्टीरिया होते हैं, ये कोई डिफरेंट कॉलोनीज नहीं बनाते, लेकिन ऑब्वियसली हमारे कोकस और बेसिली नाम के बैक्टीरिया आपके सामने देखो ये कॉलोनीज बना रहे हैं या ग्रुप बना रहे हैं, जिसकी वजह से उनके नेम या नॉमेनक्लेचर में डिफरेंस आ रहा है। ठीक है, तो ये हो गया बैक्टीरिया का शेप। वैसे हम बात करने वाले थे कि कितने टाइप के बैक्टीरिया हम पढ़ेंगे, जिसमें आर्की बैक्टीरिया प्रमुख है, साइनोबैक्टीरिया प्रमुख है, माइकोप्लाज्मा और बैक्टीरिया। वैसे तो ये चार मेन टाइप के बैक्टीरिया होते हैं। कहने का मतलब है these are a few examples of the member Monera. तो मोनेरा किंगडम की अगर हम बात करते हैं तो मोनेरा में मोनेरा में सिर्फ यही चार टाइप के मेन बैक्टीरिया हैं और इन्हें भी हम कम कहेंगे। स्पाइरोचीट और न जाने कितने टाइप के बैक्टीरिया अभी भी और बाकी हो सकते हैं, जिनकी हम यहाँ पे बात नहीं कर रहे हैं। Generally in case of syllabus अगर हम बात करें ट्वेल्थ के लेवल पे। आगे जब बढ़ते हैं तो हम सबसे पहले आर्की बैक्टीरिया की बात करेंगे। देखो बच्चों, यहाँ पे समझने की बात यह है कि आर्की का मतलब होता है कोई भी चीज अगर इवोल्यूशन में पहले है, काफी ओल्ड है, मतलब सबसे पहले इस धरती पे जो भी फॉर्म के बैक्टीरिया थे वो आर्की बैक्टीरिया थे। आर्की का मतलब होता है ओल्ड, है ना, बैक्टीरिया, मतलब इन्हें आप ओल्ड बैक्टीरिया कह सकते हो। ये कैसे हैं? इवोल्यूशनरी ओल्ड हैं। इवोल्यूशन, इवोल्यूशन के हिसाब से अगर आप इन्हें देखोगे बच्चों तो इवोल्यूशनरी ओल्ड बैक्टीरिया है। ये बैक्टीरिया इवोल्यूशन में काफी ओल्ड है, सबसे पहले आए थे। आप ये समझ सकते हो जब धरती पे काफी हार्श हैबिटेट्स थी। हार्श हैबिटेट्स का मतलब देखो क्या होता है, है ना, इन्हें हम स्पेशल भी कहते हैं। ये काफी ज्यादा स्पेशल होते हैं क्योंकि ये कहाँ रहते हैं, है ना, इनमें हार्श हैबिटेट्स में रहने की क्वालिटी होती है। फिर दूसरा पॉइंट हमको देखने को मिलता है, archaebacteria differ from other bacteria, क्योंकि इनकी जो सेल वॉल होती है वो स्ट्रक्चर डिफर करती है। आप देखो कि नॉर्मल बैक्टीरिया में और आर्की बैक्टीरिया में डिफरेंस होता है। आर्की बैक्टीरिया हार्श हैबिटेट्स में रह सकते हैं क्योंकि उनके सेल वॉल में ऐसा कंपोजिशन होता है जो उनको बहुत ज्यादा गर्म जगह पे, बहुत ही ज्यादा कम पीएच पे या बहुत हाई पीएच पे या फिर बहुत ही ज्यादा साल्ट कंसंट्रेशन, ऐसी कई सारी सिचुएशन जिसमें मान लो मीथेन रिच इन्वायरमेंट हो या फिर कहीं बहुत सारे एनिमल्स के पेट के अंदर, मतलब गट के अंदर अगर रहते हैं, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लमेटिक हैबिटेट्स हैं जहां पर कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म नहीं रह सकता, वहां पर ये बैक्टीरिया रह सकते हैं।
इसलिए इस फीचर की वजह से इनको एक्सट्रीम, एक्सट्रीम हैबिटेट्स में रहने के लिए, एक्सट्रीम कंडीशंस में रहने के लिए फैसिलिटी मिलती है इनकी सेल वॉल की वजह से, क्योंकि इनकी जो सेल वॉल है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रक्चर में नॉर्मल बैक्टीरिया से डिफरेंट है। देयरफॉर हम कह सकते हैं archaebacteria are the oldest bacteria as well bacteria of extreme conditions. Scorching deserts of Rajasthan, आपको राजस्थान की सैंड पता है, बहुत टेम्परेचर वहां हाई होता है, वहां पर भी कुछ बैक्टीरिया रह सकते हैं, बट बाकी लाइफ फॉर्म्स वहां मुश्किल से सर्वाइव कर पाते हैं या काफी ज्यादा एडेप्टेशंस के साथ सर्वाइव करते हैं। फिर आगे हम देखते हैं कि they live some of most harsh habitat. Most harsh habitat, देखो हार्श हैबिटेट्स हमारे NEET का बहुत अच्छा क्वेश्चन बन जाता है। जब आप इकोलॉजी पढ़ते हो तब भी वहां पर हम एक चैप्टर पढ़ते हैं कौन सा, ऑर्गेनिज्म एंड इट्स एनवायरनमेंट, तो उसमें हार्श हैबिटेट्स मिलती हैं। तो हार्श हैबिटेट्स यहाँ पर तो एग्जांपल्स में कुछ चार या तीन टाइप्स की हार्श हैबिटेट्स हैं जिनको हम कहते हैं। देखो एक तो extreme salty area, extreme salty area इसका एग्जाम्पल होता है डेड सी। जो हमारा डेड सी जानते हो आप, डेड सी, ये डेड सी इसलिए कहलाता है क्योंकि इसमें इतना साल्ट होता है, इतना साल्ट कंसंट्रेशन होता है कि इसमें आपकी बॉडी डूबती नहीं है। और सबसे बड़ी बात, क्योंकि इसमें इतना साल्ट होता है इसलिए वहां पर जो भी लाइफ फॉर्म जाती है उसके अंदर का वाटर बाहर निकल जाता है और उसमें डिहाइड्रेशन की वजह से डेथ हो जाती है, इसलिए वहां पे जो भी जाता है वो डेड हो जाता है, इसलिए इस, इस सी को हम डेड सी भी कहते हैं। बहुत सारे वीडियोस में आप इन्हें देख पाओगे, अगर कोई नेचुरल ज्योग्राफी वगैरह के चैनल पे आप देखते हो, डेड सी बहुत कॉमनली दिखाया जाता है, वहां पे ऐसी कोई भी लाइफ फॉर्म सर्वाइव नहीं करती, बट ये आर्की बैक्टीरिया हैं, रहते हैं। ऐसे आर्की बैक्टीरिया जो बहुत ही एक्सट्रीम साल्ट कंसंट्रेशन में रहते हैं उनको हम हेलोफाइल्स कहते हैं। फिर होते हैं हॉट स्प्रिंग्स, गर्म जल के झरने। आप देखते हो, आप मान लो आप कहीं घूमने जा रहे हो, कोई आपका दोस्त कहता है चलो झरने के पास तुमको नहला के लाते हैं, और वो कहता है ये देखो झरना, कूद पड़ इसमें। जैसे ही आप कूदते हो आपको लगता है कि अब तो आप उबल रहे हो, इतना गर्म पानी वहां पे हो सकता है। तो ये होते हैं थर्मो एसिडोफाइल्स। इसमें दोनों टर्म्स बच्चों जोड़ दिया गया है। एसिडो का मतलब होता है ये बहुत ही कम पीएच पे रहते हैं, और थर्मो का मतलब होता है यहाँ पे टेम्परेचर ज्यादा रहता है, है ना। तो ये है थर्मो एसिडोफाइल्स, जहां पे टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है, एसिड वाली कंडीशन रहती है, ऐसी जगहों पे थर्मो एसिडोफाइल्स रहते हैं, और ऐसी हैबिटेट को हम हार्स हॉट स्प्रिंग्स कहते हैं। ऐसा होता इसलिए है क्योंकि पहाड़ों में या फिर अर्थ की कुछ चट्टानें जो होती हैं वो मैग्मा या लावा या फिर ज्वालामुखी जिसको कहते हैं वॉल्केनिक, तो वॉल्केनिक कंडीशन के कारण वो क्या हो जाते हैं, बहुत ही गर्म हो जाते हैं, इसलिए ऐसी हॉट स्प्रिंग्स होती हैं यहाँ पे। फिर है मार्सी एरिया। मार्सी एरिया वो रीजन होता है जिसको हम मार्सलैंड भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? मार्सलैंड। अरे यार पानी पी लेता हूं।
तो मार्सी एरिया का मतलब होता है जिसको मार्स लैंड भी कहते हैं। देखो मार्स का मतलब होता है जहां पे मीथेन गैस बहुत ज्यादा होती है। अब आप एक बताओ, अगर ऑक्सीजन प्रॉपर है तो आप सर्वाइव कर पाते हो, लेकिन अगर कहीं मीथेन ही मीथेन है, पॉइजनस गैस है, अब पॉइजनस गैस है तो पॉइजनस गैस से बहुत सारे लाइफ फॉर्म्स मर जाते हैं, इसलिए वहां पर भी बहुत सारी लाइफ फॉर्म्स नहीं रहती, बट वहां पे कुछ बैक्टीरिया रहते हैं, जैसे गट ऑफ रूमिनेंट्स। रूमिनेंट्स जैसे कि कैमल है, गोट है, है ना, बुफेलो है, काऊ है, ये सब रूमिनेंट्स हैं, क्योंकि इनमें एक स्टमक होता है जिसको हम र्यूमन कहते हैं। तो इनके स्टमक का एक चैम्बर जिसको हम र्यूमन कहते हैं, उसमें सेलुलोज का डाइजेशन होता है, और सेलुलोज के डाइजेशन में एक स्पेशल टाइप का बैक्टीरिया रहता है वहां पे, तो वो बैक्टीरिया को हम क्या कहते हैं, मेथेनोजेंस। तो ऐसे बैक्टीरिया जो मीथेन रिच इन्वायरमेंट में रहते हैं या सेलुलोज के डाइजेशन वाले इन्वायरमेंट में रहते हैं, ऐसे बैक्टीरिया को हम मेथेनोजेंस कहते हैं। तो आपके सामने हेलोफाइल्स, थर्मोफाइल्स, एसिडोफाइल्स, मीथेनोजेंस, ऐसे वो बैक्टीरिया हैं। These are the example of archaebacteria. Methanogens की एक और खास बात है कि ये जो होते हैं गट में, इन एनिमल्स की गट में बहुत तरीके से इनके डाइजेशन में हेल्प करते हैं, जैसे कि मैंने एग्जांपल में बताया काउज, बुफेलोज, है ना, इसमें। और ये जो होते हैं उसमें मीथेन गैस प्रोड्यूस करते हैं। तो आपने सुना होगा बहुत सारे कैटल्स के डंग में, गोबर में मीथेन गैस प्रोड्यूस होती है, जिससे गोबर गैस प्लांट भी बनाया जाता है। तो ये वही बैक्टीरिया है, मिथेनोजेंस है, जिसको आप माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर वाले चैप्टर में पढ़ोगे ट्वेल्थ क्लास में, और उसमें मीथेन का प्रोडक्शन, गोबर गैस प्लांट का प्रोडक्शन आप जरूर पढ़ोगे, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, तो आप ध्यान रखना कि ये मीथेन प्रोडक्शन में मिथेनोजेंस इन्वॉल्व रहते हैं, जो किसमें मिलते हैं, गट में मिलते हैं, बहुत सारे एनिमल्स के गट में मिलते हैं। और ऐसे मार्सी एरिया जहां पे मार्स लैंड होती है, दलदल होती है ना, जहां पे पानी और सॉइल मिक्सर में रहती है, वहां पे सड़ता रहता है सारा का सारा कंटेंट, वहां पे मीथेन गैस प्रोड्यूस होती रहती है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि हेलोफाइल्स और थर्मोएसिडोफाइल्स एंड मिथेनोजेंस, ये कुछ एग्जांपल्स है किसके, आर्की बैक्टीरिया के। लेकिन अगर हम बात करें डेली लाइफ में सबसे ज्यादा जो बैक्टीरिया हमारे जिंदगी में इन्वॉल्व रहते हैं आपको बीमार बनाने में, आपके लिए दही बनाने में, डोसा, इडली, सांबर, ऐसे बहुत सारे साउथ इंडियन ड्रिंक्स, या फूड, वो जितने भी चीजें बनती हैं वो सारी की सारी किससे बन रही होती हैं? नॉर्मली बैक्टीरिया से बन रही होती है। ऐसे नॉर्मल बैक्टीरिया से आप वैक्सीन्स भी बना सकते हो, एंटीबायोटिक्स भी बना सकते हो, बहुत सारी चीजें बनानी होती हैं। तो वो सारे के सारे बैक्टीरिया यू बैक्टीरिया की कैटेगरी में आते हैं। बच्चों यू का मतलब होता है ट्रू, और ये बैक्टीरिया मतलब ये बैक्टीरिया ट्रू बैक्टीरिया है, जिन्हें हम जनरली, जनरली जो बैक्टीरिया का एग्जाम्पल होता है ये वही होते हैं। और these are thousands of different eubacteria, मतलब इनके हजारों टाइप्स होते हैं बैक्टीरिया के, जैसे कि आप देख पाओगे। इनमें एक रिजिड सेल वॉल होती है, वो किससे बनी होती है? पेप्टिडोग्लाइकेन्स की। किसकी बनी होती है? पेप्टिडो, पेप्टिडोग्लाइकेन्स। अब देखो इसका नाम समझ में आ रहा होगा, इसको कई जगह पीजी भी आप लिख सकते हो शॉर्ट में, पेप्टिडोग्लाइकेन्स। इनकी सेल वॉल जो होती है रिजिड होती है। रिजिड क्यों होती है? क्योंकि इसमें पेप्टिडोग्लाइकेन होता है। पेप्टिडो का नाम थोड़ा सा आप एलेबोरेट करो यहाँ पे, तो आपको पेप्टिडो का मतलब समझ में आएगा कि पेप्टाइड, पेप्टाइड कहाँ बॉन्ड बनता है आप बताओ, पेप्टाइड बॉन्ड कहाँ बनता है? जहां पे प्रोटीन होती है ना, प्रोटीन, प्रोटीन या फिर आप इसे अमीनो एसिड्स भी कह सकते हो। तो यहाँ पे अमीनो एसिड्स जुड़े रहते हैं, और प्लस ग्लाइकेन्स का मतलब होता है कार्बोहाइड्रेट। तो यहाँ पे आपको अमीनो एसिड प्लस कार्बोहाइड्रेट का कॉम्बिनेशन मिलेगा, जिससे पेप्टिडोग्लाइकेन बनता है, और इस पेप्टिडोग्लाइकेन से ही इनकी सेल वॉल बनी होती है। किनकी? बैक्टीरिया की। तो ये वो बैक्टीरिया जिनकी सेल वॉल किसमें बनी होती है? पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी रहती है। दीज आर मोटाइल, ये मोटाइल है मतलब कैन मूव, क्या कर सकते हैं? मूव कर सकते हैं। और अगर मूव कर सकते हैं तो इसमें ऑब्वियसली फ्लैजिलम होता है। जैसे आप देखोगे एक बैक्टीरिया ऐसा है और ये बैक्टीरिया जो होता है ना वो इस तरीके से फ्लैजिला की हेल्प से मूव करता हुआ चला जाता है किसी भी डायरेक्शन में। तो आपको देखने को मिलेगा कि इस बैक्टीरिया में मूवमेंट पॉसिबल है अगर उसमें एक फ्लैजिलम है। और ये जो फ्लैजिला होता है जनरली फ्लैजिलिन प्रोटीन से बना होता है, फ्लैजिलिन। तो आप समझ सकते हो कि हम जो पढ़ रहे हैं वो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स या मोनेरा पढ़ रहे हैं, और प्रोकैरियोटिक सेल होती है, इसमें फ्लैजिला फ्लैजिलिन प्रोटीन का होता है, जबकि यूकैरियोटिक फ्लैजिला डिफरेंट होता है। ये सेल वाले चैप्टर में आप जरूर पढ़ पाओगे, रिलेट कर पाओगे, इससे कनेक्ट करके रखना। आगे बढ़ जाते हैं तो पढ़ते हैं साइनोबैक्टीरिया। जैसे you bacteria की जब भी आप बात करोगे तो cyanobacteria are a type of, a type of eubacteria. तो ये you bacteria का ही अपने एक टाइप है। सबसे खास बात किया है कि इनको बीजीए भी कहते हैं, जिनका मतलब होता है ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं इसको, है ना। जनरली इनको ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं। और इसमें जो क्लोरोफिल ए होता है, क्या होता है? क्लोरोफिल ए होता है। और ये क्लोरोफिल ए जो होता है ये किसकी तरह होता है? बिल्कुल प्लांट्स की तरह होता है। इसलिए बहुत सारे साइंटिस्ट इनको फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स भी कहते हैं। ब्लू ग्रीन एल्गी वो बैक्टीरिया होते हैं जिनको हम साइनोबैक्टीरिया कहते हैं, ये फोटोसिंथेसिस करते हैं।
इनकी बॉडी कैसी हो सकती है? तो इनकी बॉडी जो हो सकती है ये यूनिसेलुलर मतलब एक ही सेल के बने हो सकते हैं। कई बार इनकी सेल्स जो होती है ग्रुप में होती है तो कॉलोनी बनाते हैं, ये कॉलोनी बना सकते हैं, या फिर इनकी बॉडी फिलामेंट जैसी हो सकती है, लंबे से फिलामेंट की तरह हो सकती है। और ये फ्रेश वाटर में भी रह सकते हैं और मैरीन वाटर में भी रह सकते हैं, या फिर जमीन पे भी रह सकते हैं, डिपेंड करता है। मॉइस्ट, आपने देखा होगा बहुत गीली जमीन होती है, वहां पे कुछ ना कुछ ग्रो होता रहता है, उसमें से ये बैक्टीरिया भी ग्रो हो जाते हैं वहीं पे। आपने देखा होगा पानी होता है, साफ पानी होता है, फिर थोड़े दिन में उसमें स्मेल आने लगती है और फिर वो वाटर पॉल्यूटेड हो जाता है। तो गंदा पानी जिसको बोलते हैं ना, वहां पे ये कुछ ग्रीन ग्रीन जैसा होता है, ये वहां पे ग्रो हो जाते हैं। आपको समझ में आ रहा होगा स्पाइरुलिना। स्पाइरुलिना एक ऐसा ग्रीन कलर का प्रोटीन सब्सटेंस है जो जिम्नेजियम में जाने वाले, वर्कआउट करने वाले लोग यूज करते हैं प्रोटीन बढ़ाने के लिए। तो ये एक्चुअली में प्रोकैरियोटिक एल्गी ही है जिसमें प्रोटीन बहुत ज्यादा होता है। और अभी अभी हमने पढ़ा कि इनकी सेल वॉल में क्या होता है, बैक्टीरिया की सेल वॉल में पेप्टिडोग्लाइकन प्रोटीन तो रहती है। तो आपको समझ में आ गया कि ये टेरेस्ट्रियल मतलब जमीन पे भी रह सकते हैं, गीली जमीन में रह सकते हैं और समुद्र में भी रह सकते हैं, फ्रेश वाटर में भी रह सकते हैं। इंपॉर्टेंट बात है कि ये इनकी मोस्टली बॉडी फिलामेंटस हो सकती है। इस फिलामेंटस बॉडी का एग्जाम्पल हमारे सिलेबस में है, जरूर समझेंगे। The colonies are generally surrounded by gelatinous sheath. अब ये जिलेटिनस सीथ का क्या मतलब है, इसको थोड़ा यहां पर समझो। जैसे अगर एक, अगर यहां पर एक बैक्टीरिया है, कुछ इस तरीके से बैक्टीरिया है जो एक सेल का है, लेकिन वो अपने कॉलोनियल फॉर्म में है और वो फिलामेंटस कॉलोनी बनाता है। तो अगर वो फिलामेंटस कॉलोनी बनाता है तो एक लंबी सी चेन जैसी फिलामेंटस कॉलोनी बना लेगा और उसके चारों तरफ एक चिपचिपा सबस्टेंस होगा, गम जैसा सबस्टेंस होगा जो उसको कवर करके रखेगा, ताकि वो वाटर में उसको एक वाटर लॉगिंग से बचा सके, उसको वाटर से लॉस कम हो। ऐसी सीथ को हम बोलते हैं जिलेटिनस सीथ, है ना। और ये एक्चुअली नॉस्टॉक है, एक नॉस्टॉक होती है, आप अभी देखोगे एनसीईआरटी में आपको तो नॉस्टॉक मिलेगी जो एक ब्लू ग्रीन एल्गी है। इसमें बीच की कुछ सेल्स जो होती है नाइट्रोजन फिक्सेशन कर लेती हैं और ऐसी सेल को हम हेट्रोसिस्ट कहते हैं, हेट्रोसिस्ट। तो यहां पर आपको ये देखने को मिला कि इनकी बॉडी जनरली जिलेटिनस सीथ से कर सराउंडेड होती है, तो ये जिलेटिनस सीथ होती है। और जो ये आपको मिल रहा है जिलेटिनस सीथ, तो ये इनकी जिलेटिनस सीथ है, कवरिंग है जो चिपचिपी होती है, इनके चारों तरफ होती है। जब ये पानी में पॉल्यूटेड वाटर क्रिएट करते हैं, पॉल्यूटेड वाटर जब भी होता है तो उसमें आपको इसको हम बोलते हैं ब्लूम्स, एल्गल ब्लूम्स।
तो इनको हम एल्गल ब्लूम्स कहते हैं या वाटर ब्लूम्स कहते हैं। तो ये वाटर बॉडी को गंदा कर देते हैं, जिसकी वजह से पॉल्यूटेड हो जाता है वाटर। इनमें कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं, देखो यहाँ पे सम लिखा है, सारे यूबैक्टीरिया की बात नहीं कर रहा है, सारे साइनोबैक्टीरिया की बात नहीं कर रहा, कुछ साइनोबैक्टीरिया की बात कर रहा है जो क्या कर सकते हैं, एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट नाइट्रोजन को फिक्स कर सकते हैं। इसको बोलते हैं N2 fixation. और इसमें सबसे एग्जांपल है अच्छा नॉस्टॉक का। तो यहां पर जो हम देख रहे हैं कि हेट्रोसिस्ट है, ये क्या है, सेल फिक्स्ड ऑफ N2। ये N2 की फिक्स फॉर्म है जिसको हेट्रोसिस्ट कहते हैं। उसमें क्या फिक्स होता है, इसमें NO3 nitrate और इसमें NO2 nitrite, ये फिक्स हो जाता है। तो ये बात समझ लो कि ये ऐसे बैक्टीरिया है जिसमें N2 fixation का काम हो रहा होता है। इसका एग्जाम्पल क्या है, ये नॉस्टॉक है। और नॉस्टॉक क्या है, इज अ BGA। और BGA का मतलब होता है ब्लू ग्रीन एल्गी या साइनोबैक्टीरिया। इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात है कि एनाबिना भी एक ऐसा ही एल्गी है जो भी नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। Nostoc and Anabaena nitrogen fixation में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया, अब यहां पर एक और टर्म आता है हेट्रोट्रॉपिक बैक्टीरिया। तो जनरली वो बैक्टीरिया जो डिफरेंट तरीके से अपना फूड बनाते हैं उनको हम हेट्रोट्रॉपिक बैक्टीरिया कहते हैं। हेट्रोट्रॉपिक का मतलब ये होता है, hetero, H E T E R O, hetero, hetero का मतलब होता है डिफरेंट, एंड ट्रॉपिक का मतलब होता है food. Different habits, different ways of food habit is called heterotrophic. Heterogamous, different types के कोई चीज होती है तो उसको हेट्रोगैमस। ऐसे ही समझ में आता है कि हेट्रो मींस डिफरेंट। तो डिफरेंट तरीके से फूड बनाने वाले बैक्टीरिया हमारे ही बहुत सारे यूज में आ जाते हैं, हेल्पफुल होते हैं हमारे लिए। किस काम में, जैसे curd from milk, production of antibiotics, fixing nitrogen in the legumes. Legumes वो प्लांट होते हैं जैसे पल्सेस है, बीन्स है, इसमें नाइट्रोजन फिक्स होती है, इसमें प्रोटीन बनता है। दालें, सोयाबीन, इसमें प्रोटीन होती है। उस प्रोटीन को फिक्स करने के लिए नाइट्रोजन चाहिए, और नाइट्रोजन फिक्स करने के लिए बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया इन लेग्यूम्स की जड़ों में चले जाते हैं। राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया क्या करता है, पल्सेस की जड़ों में गांठें बना लेता है, उनको रूट नॉड्यूल्स बोलते हैं। उन रूट नॉड्यूल्स में लेग हीमोग्लोबिन नाम का एक सब्सटेंस क्रिएट होता है, और जिसकी हेल्प से नाइट्रोजिनेज एंजाइम नाइट्रोजन को फिक्स करता है, और ये काम बैक्टीरिया के अंदर हो रहा होता है। इसलिए समझ सकते हैं कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का प्रोसेस ये बैक्टीरिया करते हैं।
तो एंटीबायोटिक्स आपने देखा होगा, बहुत सारी मेडिसिन एंटीबायोटिक्स होती हैं जो डॉक्टर हमको बताता है, वो भी बैक्टीरिया से ही बनती हैं। या फिर आप अपने घर का एग्जाम्पल ले लो, आप जब भी मिल्क से क्या बनाना चाहते हो, कर्ड बनाना चाहते हो, तो भी आपको क्या जरूरत होती है, ऐसे ही बैक्टीरिया की जरूरत होती है। कैसे बैक्टीरिया की? हेट्रोट्रॉपिक बैक्टीरिया की। आया समझ में? अब देखते हैं mycoplasma. Mycoplasma is a type of eubacteria, ये भी यू बैक्टीरिया का ही अपने आप में एक टाइप है। फिर दूसरी बात इसमें क्या है, इसकी जो सेल वॉल होती, completely lack a cell wall, इसमें सेल वॉल नहीं होती है। तो अगर NEET में क्वेश्चन आता है कि क्या which bacteria have no cell wall, example will be mycoplasma, बात खत्म। फिर देखो स्मॉलेस्ट लिविंग सेल्स, ये सबसे छोटी लिविंग सेल है, जैसे माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकम, गैलीसेप्टिकम। तो mycoplasma gallisepticum and mycoplasma laidlawii, तो ये कुछ वो माइकोप्लाज्मा है जो बहुत छोटे हैं, बहुत छोटा साइज इनका होता है, इसलिए स्मॉलेस्ट लिविंग सेल्स भी माइकोप्लाज्मा होती है। कैन सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन, इसको ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं चाहिए, ये बिना ऑक्सीजन के सर्वाइव कर लेती है। Many are pathogenic in animals and plants, और ये पैथोजेनिक का मतलब होता है कैन काज डिजीजेज। तो ये जो माइकोप्लाज्माज होते हैं ये डिजीजेस काज करते हैं, किसमें, एनिमल्स में और प्लांट्स में। अभी थोड़े दिन पहले एक क्वेश्चन मॉक टेस्ट में मिला देखने को, और वो मॉक टेस्ट का मतलब होता है कि मोस्टली क्वेश्चंस आपको कहां मिलेंगे, NEET में मिलेंगे। आपके इंस्टीट्यूट का जब भी कोई मॉक टेस्ट होता है उसके मैक्सिमम क्वेश्चन आपको NEET में मिलने के चांसेस होते हैं। तो अगर कोई क्वेश्चन मॉक टेस्ट में है, इसका मतलब, तो मॉक टेस्ट में क्वेश्चन था बच्चों कि can cause diseases, can live without oxygen, है ना, the smallest living cell and lack cell wall. Option क्या हो गया था उस क्वेश्चन का? उस क्वेश्चन का ऑप्शन हो गया था माइकोप्लाज्मा। तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये बैक्टीरिया माइकोप्लाज्मा है। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं किंगडम प्रोटिस्टा। तो आज हमने जो पढ़ा है किंगडम मोनेरा का बचा हुआ पोर्शन पढ़ा है, नेक्स्ट डे हम प्रोटिस्टा पढ़ेंगे। तो आप, आप क्या करना, इस सेगमेंट को अच्छे से रिवाइज करना, एनसीईआरटी बेस्ड सारे क्वेश्चंस करने की कोशिश करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में प्रोटिस्टा के साथ। Thank you. रिकॉर्ड तो हमको प्रोटिस्टा भी आज ही करना है।